हेलो फ्रेंड कैसे हैं आप लोग तो वैसे तो हम लोग इंटरनेट पे कुछ भी सर्च करते हैं वैसे इंटरनेट पे जो सर्च करते हैं व्राउजर के थूँ तो वैसे तो बहुत सारे व्राउजर हैं पर हम लोग जनरली क्या करते हैं Google सर्च इंजन पे जाते हैं Google सर्च इं सकते हैं वेब पर मौझूद होती हैं उन्हीं को हम सर्च कर सकते हैं अपने कंप्यूटर या क्लाउड की फाइल को सर्च नहीं कर सकते हैं उनको सर्च नहीं कर सकते हैं गूगल के थूगूगल सर्च इंजन के थूग हम अपनी क्लाउड की फाईले या फिर कम्प्विटर की फाईल को सर्च नहीं कर सकते हैं, केवल वही फाईल सर्च होती है, जो वेब पे होती है, तो नया सर्च इंजन है, इसी के बारे में बताऊंगा आप लोगों को, कि यह सर्च इंजन है, जिसका नाम है command-e, यह आपके cloud की फाईल को भी सर्च कर सकता है तूसी पे हम देखेंगे तो यह सर्च इंजन है command e search इंजन है आपके computer file या cloud की file नाम है वो है command e web search के साथ साथ आपके computer और cloud file को भी यह सर्च कर सकता है और यह अभी तक macOS और windows के साथ काम कर सकता है दोनों पर काम करता है ये और इसकी एक सबसे इंट्रेस्टिंग जो खास बात है वो क्या है कि अगर आप Google सर्च करते हो तो आपको Google बहुत सारे रिजल्ट दे देता है एक चीज आप कोई सर्च करते हो कोई भी चीज आप search करते हो वेब पे तो Google आपको बहुत सारे related topics search करके दे देता है और उसमें priority उन्हीं की होती है जो top की sites होती है website जो top की होती है Google उनको priority देता है वो पहले आपके search में आती है आप जो भी डालते है उसके result में पर इस Google search engine की खास बात यह है कि अगर आप कोई चीज सर्च करते हो और चाहते हो कि जो top की sites हैं जैसे top 10, top 100, top 1000 वो site को हटा के हमको search result मिले तो आपकी search होगा आप जो भी keyword search करेंगे उसको आप चाहें तो top की website है उनको एक numbering से आप जैसे एक से 10 तक की top की website हों को हटा सकते हैं दस सो हजार जो भी उन top की website को हटा की search ले सकते हैं यह इसमें interesting चीज है command-e web browser में तो यह search engine काफी unique है अभी तक ऐसा search engine नहीं आया था जिसका नाम है command-e काफी interesting search engine है इसको use करा जाएगा तो दोस्तों ऐसे वीडियो आने के लिए वीडियो को like कर दीजिए support करें अगर चैनल पर पहली बार हो तो subscribe जरूर कर लेना और हमेशा तरह आप comment करके अपना suggestion और query देते रहे और देखने के लिए thank you thank you for watching and keep learning